नमस्कार दोस्तों, EXAMgyan Mantra में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आप सभी ने आ, कल की वीडियो में देख लिया होगा कि जो आपकी वैकेंसी है AGTA और गन्ना पर्यवेक्षक की बहुत ही जल्द आपको देखने को मिलने वाली है। और मैंने उसमें बताया था आपको कि मोस्ट प्रोबेबली आपकी PET 2022 के रिजल्ट के जस्ट बाद जो पहला नोटिफिकेशन है आपको देखने को मिलेगा AGTA और गन्ना पर्यवेक्षक के पदों पर। ठीक है, अब इसमें चाहे आपकी कट ऑफ हो, चाहे और भी आपके जो क्वेश्चन हो, एक तो कट ऑफ से रिलेटेड कल के बाद और मुझे क्वेश्चंस आ रहे थे, ठीक है, मेरे WhatsApp नंबर पे कि सर अब कट ऑफ कितनी रहेगी क्या, ठीक है, गन्ना पर्यवेक्षक की कट ऑफ अभी भी हाई रह सकती है। तो देखो कल मैं कल भी मैंने आपको बताया था और आज भी मैं आपको ये बता रहा हूँ, आपके जो पूरे पद हैं अब एक साथ चवालीस सौ प्लस पदों पे आपकी ये जो वैकेंसी है आपको देखने को मिलने वाली है। कट ऑफ अब आपकी मैटर इसमें नहीं करती है, बस आपका PET 2022 में पॉजिटिव में स्कोर हो, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपका बिल्कुल जीरो से ही कम स्कोर हो और आप सोचें कि आप ये जो मुख्य परीक्षा इसकी होनी है उसमें आपको बैठने का मौका मिल जाए, तब तो नहीं देखो काम हो पाएगा। लेकिन अगर आप एक अच्छा पॉजिटिव स्कोर बाईस के PET में कर रहे हैं, एक भी नंबर है आपका, एक नंबर है आपका, किसी कारण से दो नंबर आए हैं, तीन नंबर आए हैं, ठीक है, फिर भी आपको इसकी मुख्य परीक्षा में देखो बैठने का मौका मिलने वाला है। वैकेंसी का मैंने बता ही दिया था आपका कि फरवरी लास्ट आप मान के चलें, ठीक है, फरवरी लास्ट और March starting, March starting mid March भी हो जाए तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, UPSSSC है क्योंकि ये आप सभी इसको जानते हैं, ठीक है। और ये भी सुनिश्चित है क्योंकि आगामी अभी 2024 का लोकसभा चुनाव है तो एक बड़ी भर्ती आयोग को कृषि की देनी ही है, ठीक है। और गवर्नमेंट को भी बताने के लिए यहाँ पे कुछ हो जाएगा कि देखिए कृषि के इतने पदों में चवालीस सौ प्लस पदों पे हम लोगों ने ये भर्ती कंडक्ट करवाई है और इतने छात्रों को रोज़गार दिया है। मेरे हिसाब से भर्ती लेट होने का भी कारण यही था, ठीक है, क्योंकि विधानसभा का चुनाव तो हो गया था। विधानसभा के चुनाव के बाद टारगेट कौन सा चुनाव हो रहा है, अब टारगेट बन रहा है लोकसभा का आपका चुनाव, तो भर्ती आपकी देखो आएगी, ठीक है, इतना इंश्योर रहो आप। इतने जो विभाग हैं, ठीक है, आपका चाहे कृषि निदेशालय है, ये पूरा अलग विभाग है, ठीक है, आपका कृषि निदेशालय हो गया, उसके बाद आपका UPSSSC हो गया, उसके बाद आपका गन्ना विभाग हो गया, ठीक है। तो ये इतने विभाग तो आपसे झूठ नहीं बोलेंगे, ठीक है। कृषि निदेशालय पिछले बार मैं खुद गया था जब छात्र गए थे, UPSSSC में चार बार जा चुका हूँ, तो इससे आपके AGTA से रिलेटेड वहाँ पे सारा जो मैटर है वहाँ पे है। और गन्ना विभाग मैं अभी नहीं गया हूँ, लेकिन जो आरटीआई के माध्यम से आपका रिप्लाई आया था उसमें साफ-साफ बताया गया था उप गन्ना आयुक्त सर के द्वारा कि आपके हम लोगों ने पदों का अधियाचन भेजा है। और कल भी जब आयोग हम लोग गए थे, ठीक है, आयोग से कल जो जानकारी मिली थी उसमें भी साफ-साफ बताया गया है कि नौ सौ इक्यानवे पदों का हमारे पास देखो अधियाचन तो है, रीज़न उनने बता दिया अभी कि अभी इसका विज्ञापन हम लोग इसलिए नहीं निकालेंगे क्योंकि इसमें पदों की कुछ विसंगति है, इसमें कुछ आपका जो कोटे होते हैं आपके कि अनरिजर्व को इतनी आपकी वैकेंसी है, ओबीसी के लिए इतनी वैकेंसी है, एससी के लिए इतनी, एसटी के लिए इतनी और ईडब्ल्यूएस के लिए इतनी। तो कुछ इस कारण से इसमें संशोधन के लिए हम लोगों ने विभाग को भेजा है। लेकिन मैं एक चीज़ बिल्कुल साफ साफ वहाँ पर समझ रहा हूँ, ठीक है, कि कोई भी आपकी इसमें विसंगति नहीं है। इन्होंने रीज़न आपका सिर्फ इसलिए बताया है क्योंकि आप 21 की पेट की जो वैलिडिटी बढ़ी है इससे मांग न करने लगे कि सर आप तो अलग अलग निकाल दें, हमें लेट हो रहा है, कुछ लोग ओवर एज हो रहे हैं, आप कम से कम ये जो केन की वैकेंसी है अभी आपकी तीन महीने वैलिडिटी है तो कम से कम ये निकाल दें। तो इसीलिए उन लोगों ने ये आपको जो कारण है बता दिया है कि अब आप और ठीक है इससे रिलेटेड उनसे क्वेश्चन ना कर पाओ। क्लियर है। अब सबसे पहले इसमें हम लोग देखते हैं कि आपका ये जो एग्ज़ाम है आपको इसकी तैयारी अब कैसे करना है, ठीक है, आपको इस परीक्षा की तैयारी कैसे करना है। तो देखो तैयारी में सबसे पहले आपका आता है सिलेबस, ठीक है, और आपका एग्ज़ाम पैटर्न कि इस परीक्षा का आपका एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहेगा। सिलेबस से संबंधित देखो मैं बिल्कुल इंश्योर हूँ, मैं अपनी तरफ से अगर आपको बताऊँ मैं बिल्कुल इंश्योर हूँ आपका जो पुराना सिलेबस था वही आपका सिलेबस रहेगा। कारण मैं आपको बता रहा हूँ, ये जो आपकी भर्ती है अब गन्ना पर्यवेक्षक और AGTA की एक साथ आ रही है। इसमें बीएससी एजी आपका चाहे हो, ठीक है, चाहे आप एलाइड वाले कैंडिडेट हों, ठीक है, रीज़न एलाइड वाले कैंडिडेट हैं। अगर आप जो नियमावली में संशोधन हुआ था एलाइड वाले आप देखें तो उसमें बीटेक प्रौद्योगिकी वाला भी बताया गया है कि बीटेक प्रौद्योगिकी वाले छात्र भी इसके लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। साथ ही साथ इसमें एक और कारण है, बीएससी होम साइंस वाले भी इसमें जो छात्र हैं वो एलिजिबल आपके अब रहेंगे, ठीक है। बीएससी होम साइंस वाले छात्र एलाइट में ये भी काउंट होते हैं। इस कारण से अब होम साइंस वालों ने एग्रीकल्चर कहाँ पढ़ी है, ठीक है, इस कारण से आपका ये जो सिलेबस है वो चेंज नहीं होगा। पुराने सिलेबस के अकॉर्डिंग ही आपकी ये जो परीक्षा है पूरी कंडक्ट करवाई जाने वाली है। हम लोग सिलेबस चेंज होने से संबंधित एक बार तब सोच सकते थे जब सिर्फ बीएससी एजी वाले जो छात्र हैं वही इस परीक्षा में बैठते, ठीक है। और अगर गन्ना पर्यवेक्षक की भर्ती अलग आती आपके नौ सौ इक्यानवे पदों पे, तब सिर्फ ये वाले कैंडिडेट उस परीक्षा में बैठते, तब हो सकता था कि सिर्फ आपकी एग्रीकल्चर उसमें, ठीक है, आपका पूछ ली जाए। लेकिन अभी कोई भी चांस नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ आपकी जो एग्रीकल्चर है आपकी इस परीक्षा में आए। रीज़न मैंने आपको बता दिया कि बीएससी एजी वाले, ठीक है, जो छात्र हैं उनने एग्रीकल्चर तो अपनी ग्रेजुएशन में पढ़ी है, बीएससी हॉर्टिकल्चर वाले हैं उनने पढ़ी है, बीटेक एग्रीकल्चर वाले हैं उनने भी पढ़ी है, लेकिन और जो हैं जैसे आपके बीटेक प्रौद्योगिकी वाले हैं, साथ ही साथ आपके जो बीएससी होम साइंस वाले हैं, ठीक है, तो इन लोगों ने थोड़ी ना आपकी इतनी एग्रीकल्चर पढ़ी है कि आपका पूरा पेपर एग्रीकल्चर में बना दिया जाए। सिर्फ एग्रीकल्चर आपके सिलेबस में आ गई तो ये लोग कोर्ट के कोर्ट केस कर देंगे फिर कि सर हमारे जो ग्रेजुएशन है, आपने अगर इसमें ग्रेजुएशन रखी है तो हमारा पैटर्न तो इसमें फॉलो नहीं कर रहा है, और पिछला जो सिलेबस सिलेबस था, पिछली जो परीक्षा थी उसमें भी हम लोग एलिजिबल कर दिए गए थे, लेकिन उसका पैटर्न अलग था, इसका अलग कर दिया गया है। तो कोई भी देखो चांस नहीं है कि इसका जो सिलेबस है वो परिवर्तित किया जाए। मैक्सिमम ऐसा हो सकता है कि आपके सौ क्वेश्चन जैसे आने हैं, सौ में से बीस क्वेश्चन आपके मैक्सिमम मैं बता रहा हूँ, अगर कुछ भी परिवर्तन इसमें होगा तो मैक्सिमम है कि बीस क्वेश्चन ये जो हैं वो आपके एग्रीकल्चर कर दिए जाएं, बाकी जो आपके ये अस्सी क्वेश्चन हैं ये आपके जो आपकी स्टैटिक जीके रहती है, आपकी बाकी हिंदी रहती है, आपकी ठीक है बेसिक साइंस रहती है, आपकी मैथ रहती है, इससे फिर पूछ लिए जाएं। क्लियर? वरना आपका पूरा जो एग्ज़ाम पैटर्न है वो आपका प्रीवियस जैसा ही रहने वाला है। पिछली परीक्षा में आपके दो सौ क्वेश्चन थे, इस बार आपके सौ क्वेश्चन हो जाएंगे। और मैंने कई बार आपको सिलेबस बता ही दिया है कि जैसे पिछले परीक्षा में जो जो क्वेश्चन आए थे, जैसे आपके हिंदी के पचास क्वेश्चन आए थे, रीजनिंग के पचास आए थे, स्टैटिक जीके के पचास थे और पच्चीस क्वेश्चन साइंस के थे, पच्चीस मैथ के थे। इन्हीं को आप लोग आधा आधा कर लो, ठीक है। तो हिंदी में पच्चीस आपकी, रीजनिंग में पच्चीस, स्टैटिक जीके के पच्चीस, साइंस के बारह या तेरह क्वेश्चन और मैथ के बारह या तेरह क्वेश्चन। इस प्रकार से आपका ये जो पूरा पैटर्न है बीएससी होम साइंस आप ठीक है, एक काम करना है, उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट जब भी कोई नियमावली में संशोधन करती है तो एक अपनी वेबसाइट पर डाल देती है, आप उसमें जाके चेक करना। मैंने भी एक नियमावली से संबंधित वीडियो बनाई थी, उसमें नियमावली में जब संशोधन हुआ था तो बीएससी होम साइंस आपको ठीक है आराम से उसमें दिख जाएगा कि अलग से होम साइंस वाले एलिजिबल हैं उस नियमावली में या फिर नहीं। क्लियर है? तो सिलेबस से संबंधित अपने मन में कोई भी डाउट नहीं रखना, एग्जाम पैटर्न से संबंधित अपने मन में कोई डाउट नहीं रखना, सिर्फ आपको आपकी जो तैयारी है वो अब अच्छे तरीके से स्टार्ट करनी है, क्योंकि भले ही इसमें चवालीस सौ पद आपके अब हो गए हों टोटल गन्ना और केन AGTA के मिला के, फिर भी बच्चे पिछले एक साल से तैयारी बहुत अच्छे से इसकी कर रहे हैं। और इसका जो आपको अभी कंपटीशन दिख नहीं रह, रहा है ना, अच्छे खासे लेवल पे आप बाहर जाओ, कानपुर, लखनऊ ऐसे स्थानों पे अभी अच्छी खासी इसकी कोचिंग्स चल रही हैं बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट में, और हज़ारों बच्चे पढ़ रहे हैं इसके लिए, ठीक है।
तो आपको इसके लिए बिल्कुल प्रिपेयर रहना है, ठीक है, इसके लिए बिल्कुल प्रिपेयर रहना है कि आप एक अच्छा अटैम्प्ट कर पाओ। और क्वेश्चंस की संख्या देखो सौ हो रही है, तो पिछले बार कि आप कट ऑफ अपने मन में बिल्कुल मत रखना कि चार सौ में से हमारा तो सिलेक्शन एक सौ अड़तीस पे हो जाएगा, ठीक है। इस बार सौ में से आपको कम से कम सत्तर नंबर अपना टारगेट रख के चलना है कि इतना मैं कम से कम अपनी परीक्षा में लेके आऊँ अपने पूरे एग्ज़ाम पैटर्न के अकॉर्डिंग। मेरे हिसाब से आप सत्तर अगर नंबर लाओगे बिल्कुल सेफ आप आज अभी अभी से, ठीक है। कुछ लोग अभी कमेंट करेंगे कि सर अरे पेपर तो हुआ नहीं, आप कट ऑफ पहले से बता रहे हैं। देखो सत्तर आपकी इन चवालीस सौ पोस्टों पर एक ऐसी कट ऑफ है, ठीक है, जिस पे आप चाहे पेपर बिल्कुल आपका ठीक है इजी आ जाए, चाहे पेपर अच्छा खासा हार्ड आए, तो उसमें हम लोग पैंसठ मान सकते हैं। फिर हार्ड पेपर के बारे में बात कर रहा हूँ मैं, एकदम आपका जब हार्ड आ जाए पैंसठ सत्तर के बीच आपको अभी से तैयारी करनी है कि इतना आपका स्कोर आए। और कोई देखो ठीक है इजी बात नहीं है, अगर पिछले जैसे क्वेश्चन इस परीक्षा में आए, आप रीजनिंग के अलावा और पूरा पेपर पिछला देखना, बहुत ही टफ पेपर पूछा गया था, आप भी ये चीज़ मानेंगे, बहुत ही टफ पूछा गया था। आपका जो स्कोर कवर करता है हिंदी, बहुत अच्छे क्वेश्चन इसमें डीप में पूछे गए थे, आपके जीके के बहुत अच्छे क्वेश्चन इसमें आए थे, आपके मैथ के तो ऐसे क्वेश्चन आए थे कि बच्चे उसमें टच नहीं कर पाए थे, क्योंकि देखो एक तो ना टाइम था उनके पास, क्योंकि दो सौ क्वेश्चन थे, दो घंटे टाइम था उनका, ठीक है। बाकी आपके साइंस के, आपके एग्रीकल्चर के बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन इस परीक्षा में पूछे जाते हैं, पैटर्न अच्छा इस परीक्षा का रहता है, ठीक है। तो आराम से तैयारी सभी लोग स्टार्ट कर दें। आपकी कट ऑफ से संबंधित, आपके सिलेबस परिवर्तन क्यों परिवर्तित क्यों नहीं होगा, उससे संबंधित जो आपके क्वेश्चंस थे मैंने उनका जवाब एक ही वीडियो में दे दिया है। साथ ही साथ एट the end जो भी साथी EXAMgyan Mantra और उत्तर प्रदेश जॉब आईक्यू के साथ जुड़ के अपनी तैयारी को करना चाहें, ठीक है, ये मैं अपना WhatsApp NUMBER आपको दे रहा हूँ, आप इस पर मैसेज करके हमारे पेड ग्रुप में जुड़ सकते हैं अभी तीन दिनों के लिए। और उसकी फ़ीस हम लोगों ने, ठीक है, यही आपकी फ़ीस पिछली वाली रहने वाली है एक सौ साठ रुपये। इक्कीस तारीख के बाद ये आपकी फ़ीस फिर बढ़ जाएगी। तो जो भी लोग अभी इसमें जुड़ना चाहें और कंप्लीट इसके PDF नोट्स लेना चाहें, इस नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। और वन ऑफ द बेस्ट तरीके से अपने पूरे सिलेबस के नोट्स लेके, प्रीवियस पेपर्स लेके और इस ग्रुप में जुड़ के अपनी बहुत शानदार तरीके से तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। बाकी जो भी जानकारी आप लेना चाहें डिस्क्रिप्शन में पूरी दी गई है, उसके अकॉर्डिंग आप मैसेज करके ले सकते हैं। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। जय हिंद, जय Bharat, have a great day.